All right what's up everybody, आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और आप यहाँ ट्यून इन करें हैं मेरी एडिटिंग चेकआउट करने के लिए, जो मेरा न्यू विंग्स वाला कंसेप्ट था, किंग का वाला कंसेप्ट, तो आप वो चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ ये मेरी प्रोफाइल है और यहाँ मैंने एक किंग वाला कंसेप्ट अपलोड कर रखा है, तो आप जाके ये चेकआउट कर सकते हैं और लाइक करना है एंड सपोर्ट करना है। यहाँ पे आके बहुत ही तगड़ा एडिट कर रखा है इस बार। और इसकी पी एन जीज़ अगर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाएं डाउनलोड कर ले। Mediafire के लिंक भी है और स्पेशली टेलीग्राम ग्रुप में मैं सारी चीज़ें डाल देता हूं, तो आप वहां जाके ज्वाइन कर सकते हैं। उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वो भी जल्दी जाके ग्रुप ज्वाइन कर लें। उसमें आपको नोटिफिकेशन सीधा आ जाएगी जैसे ही मैं कुछ भी अपलोड करूँगा, और वहाँ से डाउनलोड भी ईजी है, आपको इधर उधर कहीं वेबसाइट पर जाना भी नहीं पड़ेगा। सो जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसके tutorial के साथ। और यहाँ मैं ओपन कर देता हूँ अपना Picsart, सबसे चहीता एडिटर जो भी है, आपको जो भी पसंद आता है उसमें ये वर्क करेगी। पी एन जीज़ है, डाउनलोड कर लेना जल्दी से जाके, ठीक है। और यहाँ से मैं जल्दी से अपनी एडिट स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ बहुत सारी फ़ोटोज़ पड़ी हुई हैं, ठीक है, उसे हटाने का है। और यहाँ सबसे पहले जो मेरे को ऐड करना है वो है बैकग्राउंड, ठीक है। अब फ़ोन को थोड़ा कर लेता हूँ रोटेट मोड पे, ठीक है। तो यहाँ आप ये बैकग्राउंड देख सकते हैं और इसकी जो सीट है इसके ऊपर ग्लोइंग पहले से ऐड कर रखी है मैंने, क्योंकि बाद में आप ज़्यादा करें कम करें या बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग कुछ भी करें तो वो थोड़ा अलग इफ़ेक्टिव नहीं रहेगा, इतना नहीं रहेगा। और जितनी भी रिम होती है मैंने इसमें पहले से ड्रॉ कर रखी हैं, तो आपको इस बार रिम की कोई टेंशन होगी नहीं इस इस वाले इफ़ेक्ट में, ठीक है। सो यहाँ से ऐड इफ़ेक्ट में जाना है और यहाँ से सबसे पहले ऐड करना है अपने विंग्स, ठीक है। सो अपने अकॉर्डिंग देखना है कि कहाँ से कहाँ तक अच्छा लगता है। सो मुझे ये यहाँ से यहाँ तक अच्छा लग रहा है। सो यहाँ डन कर देता हूँ और ये बिल्कुल सही जगह पे है। अब उसके बाद मेरे को अपने आप को ऐड करना है, ठीक है। तो जो ये मैंने कटिंग कर रखी है इस बार मैंने एक अपने ही डेस्क पे रख के करी थी और उसमें मैंने शेडो भी कट कर लिया। तो जब आप फ़ोटो को कट करें तो उसमें से शेडो भी कट कर लेना है, सिंपल रहता है वो, ठीक है। तो उससे इजी रहेगा कि आपको ब्लेंड होने में और यहाँ ज़रूरत नहीं पड़ेगी मतलब एक्स्ट्रा शेडो ड्रॉ करने की। तो यहाँ आपने लाना है और प्लेस करना है अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ ये डन हो गया है। एक बार बैक करता हूँ, सही नहीं लग रहा था वो थोड़ा सा, फिर से ऐड करते हैं।
सो ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। यहाँ पे हाइट वाइट और उसके अकॉर्डिंग भी बिल्कुल सही आया है, ठीक है। अब बढ़ते हैं यहाँ पे उसके फॉग, तो यहाँ ऐड करते हैं। अब उसके बाद ये फॉग आपको नीचे लगाना है पैरों में कि सारा ब्लेंड छुप जाए, कि वो नीचे जो प्रॉब्लम थी पैर सही से नहीं ब्लेंड हो पा रहे हैं, तो उसे हटाने के लिए ये सिंपल सी ट्रिक है। तो यहाँ से क्लाउड को भी डन कर देना है आपने, ठीक है। फिर अब आना है मेन हैंड की तरफ। हैंड में ये एक छोटा सा इफेक्ट है, पीएनजी है, तो ये मैं बहुत फ़ोटोज़ में यूज़ कर चुका हूँ, तो ये आपको मिल जाएगा हर किसी में, ठीक है। तो यहाँ ये इसे प्लेस कर दिया मैंने और ये डन, अच्छा दिख रहा है। कोई अभी तक ब्लेंड मोड मैंने यूज़ नहीं कर रखा है इसमें, सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप वाली पीएनजीज बहुत सारी हैं, सो आपको कोई प्रॉब्लम वैसे आएगी नहीं इसमें ख़ास, ठीक है। और यहाँ पे एक ये सर्कल है, हम्म, और इसमें आईज़ हैं और वो लॉकेट है। इसमें आपको ब्लेंड मोड यूज़ करना पड़ेगा स्क्रीन वाला, और ये परफेक्टली यहाँ बैठा तो है नहीं अभी, लेकिन करेंगे इसे भी परफेक्टली ब्लेंड। सो यहाँ ये परफेक्ट लग रहा है अब, ठीक है। अब उसके बाद जो इसमें रिम ड्रॉ करनी है वो यहाँ से है, तो ड्रॉ में आना है और यहाँ से आपने कलर लेना है वाइट, ठीक है। कलर वाइट लेने के बाद जो भी आपका ओपेसिटी रहता है उसे कम करना है, हार्डनेस बिल्कुल कम लेके जाना है और पिक्सल साइज़ भी सात या छः के अराउंड पे रखना है, ठीक है। तो यहाँ अच्छे से बिल्कुल ड्रॉ कर लेना एक रिम, ठीक है। अब उसको शेप देने की बारी आती है, तो यहाँ से इरेज़र लेना है। तो आप देख सकते हैं कितना आराम आराम से मैं रिम ड्रॉ कर रहा हूँ। हर किसी को रिम में प्रॉब्लम रहती है, पता नहीं, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करें आप इसके साथ, रिम के साथ, तो आपका सही हो जाएगा बिल्कुल टाइम टू टाइम में। इतना भी मुश्किल नहीं है रिम ड्रॉ करना।
सो यहाँ थोड़ी देर में इतनी बढ़िया रिम ड्रॉ हो गई है इसमें। अब उसके बाद टिक कर देना है और यहाँ थोड़ा और वर्क करोगे तो आपकी रिम और अच्छे से दिखेगी, ठीक है। फिर उसके बाद आपने ऐड इफ़ेक्ट्स में आना है, जो लास्ट इसमें कुछ रह गया वो है ये आईज़ वाला। तो ये एक साइबर पीएनजी बना रखी है मैंने थोड़ी सी, तो इसे आप हेड के ऊपर लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। मैंने थोड़ा साइबर लुक देने के लिए इसे रखा था, तो मैं जस्ट यहाँ ऐड कर देता हूँ। इस बार मैं टैटूज़ यूज़ नहीं कर रहा था इसलिए। सो यहाँ ये परफेक्टली अच्छा हो चुका है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और जो इफ़ेक्ट अगर आपको लगता है थोड़ा सा ऐड ऑन करना है वो सब ठीक है, आपके अकॉर्डिंग है, लेकिन एक कर्व वाला ज़रूर ऐड करना है इसमें। सो कर्व कैसा रहेगा, थोड़ा सा लिफ्ट रहेगा और थोड़ा सा लिफ्ट इसलिए रखा है कि जो शेडोज़ वेडोज़ है वो बराबर से अच्छे से मैनेज हो जाएं इसमें, क्योंकि थोड़ा थोड़ा कभी रहता है कि अंडर एक्सपोज रह जाती है, लेकिन थोड़ा सा इमेज को ओवर ब्राइट करने से बेटर रहता है, क्योंकि लोग स्क्रीन की ब्राइटनेस थोड़ा कम रखते हैं। और यहाँ इसे सेव कर देता हूँ डायरेक्ट, और इसमें जो भी आपको प्रॉब्लम हो तो ज़रूर कमेंट डाउन कर देना और सपोर्ट करना मेरे चैनल को, जल्दी से हो जाए हंड्रेड के, होप करता हूँ मैं इस चीज़ के लिए। And thank you and lots of love and peace.